एक महीना रह गया है दोस्तों SSC JE के एग्जाम में, है ना। तो लास्ट के वन मंथ में ना बहुत सारे बच्चे बहुत सारी दिक्कतें देखते हैं, मतलब बहुत सारी परेशानी आती है उनके मन में और बहुत सारी वो मिस्टेक्स भी करते हैं। तो अगर आप ये वीडियो सर्च कर रहे थे और सोच रहे थे कि काश ऐसी वीडियो मिल जाए, so welcome to the Engineers Adda 24/7। मेरा नाम है अभिषेक कौशिक। अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि SSC JE 2023 Last 30 Days में क्या करें, उसमें बिगेस्ट मिस्टेक जो स्टूडेंट करते हैं, तीन मैंने यहाँ पे पॉइंट लिखे हैं, टेस्ट सीरीज, रिवीजन और न्यू प्रॉब्लम। तो एक बार मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ कर देता हूँ, है ना, कि जो SSC JE 2023 का आपका एग्जाम आ रहा है अक्टूबर में, लगभग वन मंथ आपका बच गया है, है ना। और अभी जो है सबसे बड़ी बात तीन पॉइंट निकल के आए, है ना, उन पे मैं आपको ये थोड़ा सा प्रकाश डाल देता हूँ। पहला तो है भाई रिवीजन, ठीक है। दूसरा पॉइंट है हमारे पास टेस्ट सीरीज, ठीक है। तीसरा पॉइंट है हमारे पास न्यू प्रॉब्लम, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा बच्चे जो है लास्ट के थर्टी डेज में, क्योंकि वहाँ पे जो काम माइंड है वो बहुत होना जरूरी चाहिए आपका। अगर माइंड ही आपका डिफ्लेक्ट होता रहेगा, सोचते रहोगे कभी ये कभी ये कभी ये कभी ये, तो वहाँ दिक्कतें आएंगी। लास्ट टाइम में आपको फोकस्ड होके एक सही डायरेक्शन में मूव करना है बस, ठीक है। लास्ट थर्टी डेज में होता क्या है मैं बताता हूँ आपको सबसे ज़्यादा, क्योंकि लास्ट थर्टी डेज तक आपका सिलेबस ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका होता है। लास्ट थर्टी डेज में आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इसका, रिवीजन का, है ना। तो एक बात मैं आपको दोबारा से बता दूं कि अगर आप सोच रहे हो कि अभी तक, क्योंकि तीस ही दिन बचे हैं ऑलमोस्ट, अभी तक आपने रिवीजन स्टार्ट नहीं किया है, तो यहाँ पे सबसे बड़ा रेड मार्क आप लगा लो, रेड साइन है कि यहाँ पे ये रिवीजन करना स्टार्ट कर दो अभी से ही, है ना। तीस दिन में अच्छे से रिवाइज करके एग्जाम दोगे तो बहुत बढ़िया हो जाएगा, और जहाँ पे दिक्कतें आती हैं, जहाँ पे गलतियाँ आप मिस्टेक करते हो, वो गलतियाँ सही हो जाएंगी। तो बहुत सारे स्टूडेंट ये गलती करते हैं कि वो रिविजन नहीं करते, बस पढ़ते रहते हैं पढ़ते रहते हैं, है ना। वहाँ एक प्रॉब्लम है, इसको सॉर्ट आउट करना पड़ेगा। लास्ट के तीन दिन में, तीस दिन में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये भी फेस करते हैं लोग कि वो टेस्ट ही नहीं देते कभी, है ना। होता क्या है ना जनरली बच्चों के साथ, जैसे वो पढ़ रहे हैं तो उनको लगता है कि हाँ गेन हो रहा है, सब कुछ समझ में भी आ रहा है, सब चीज़ बढ़िया चल रही है, है ना। थोड़े दो चार क्वेश्चन लगा लिए, उन्हें लगा कि हाँ बन गई बात, है ना, टेस्ट पूरा हो गया, मतलब कंप्लीट हो गया वर्क। बट ऐसा नहीं होता। जब आप टेस्ट देते हो, यानी कि आप जब टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हो और फुल लेंथ मॉक टेस्ट देते रहते हो, मतलब कि अगर 120 क्वेश्चंस, दो सौ क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके एग्जाम में जैसे, और 120 मिनट आपको मिल रही है, तो 120 मिनट मतलब कि पूरा पूरा आपको दो घंटे बैठना है, है ना, 200 क्वेश्चन उसमें अटेम्प्ट करने हैं, तो वहां दिमाग जो है दो घंटे तक वहां चलाना पड़ेगा। That's why ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा अब लास्ट के तीन तीस दिनों में। आपको अभी करना क्या है, क्योंकि ऑलमोस्ट आपका सिलेबस कंप्लीटेड है, है ना, थोड़ा बहुत बच रहा होगा वो कंप्लीट हो जाएगा ऑब्वियसली। तो ये पॉइंट और ये पॉइंट साथ में चलने चाहिए आपके, ठीक है, क्योंकि टेस्ट सीरीज इतना बड़ा रोल प्ले करेगा, क्योंकि एक तो दो घंटे बैठना, वो जो होच-पोच वाली स्थिति बनती है उससे दूर होना, क्योंकि एग्जाम में ना ऐसा हो कि आप इलझ रहे हो, है ना, आप ये सोच रहे हो यार ये क्वेश्चन छोड़ूं या करूं क्या होगा, है ना, वो बहुत दिक्कत देती है वहाँ पे। तो उसको हैबिट बनाना कि हाँ ये मेरे को क्वेश्चन छोड़ना है, अब ये क्वेश्चन करना है, ये क्वेश्चन देखना ही नहीं है, है ना, क्योंकि बहुत लंबा है तो इसको बाद में करेंगे, ये वाली हैबिट आप कहाँ से बना वो पाओगे, सिर्फ टेस्ट देके। तो ये पॉइंट नंबर टू बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके एग्जाम में। तो इसको अभी से टेस्ट देना स्टार्ट कर दो, ठीक है, अगर किसी ने अभी तक नहीं दिया है तो। तीसरे पॉइंट पे चलते हैं गाइस। तीसरा पॉइंट मैंने यहाँ पे आपके लिए लिखा हुआ है न्यू प्रॉब्लम। अब भाई इस न्यू प्रॉब्लम का मतलब क्या है, आपका भी दिमाग में आ रहा होगा। न्यू प्रॉब्लम का मतलब है गाइस कि अभी आपको पता है कि one by three negative marking है, है ना। बाकी के एग्जाम्स में तो SSC ने वन बाई फोर दोबारा से कर दी है, लेकिन अभी यहाँ पे कोई नोटिस नहीं आया है, तो वन बाई थ्री ही है अभी तक तो, है ना। तो इसमें क्या होगा, कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलने वाले हैं एग्जाम में, और क्योंकि कैलकुलेटर भी अलाउड है पेपर टू में, जो कि सब्जेक्टिव होता था उसके जगह अब ऑब्जेक्टिव टाइप है और पेपर कैलकुलेटर अलाउड है, लेकिन फर्स्ट में कैलकुलेटर अलाउड नहीं है। तो अभी कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसे देखने को मिलेंगे एग्जाम में जो थोड़े से ट्रिकी होंगे। मतलब कहने का मतलब ये है कि क्वेश्चन तो देखने में छोटा सा लग रहा होगा कि भाई छोटा सा ही तो है, कर दूंगा, लेकिन जब आप उसको करोगे, नॉन टेक में स्पेशली बात करूँ तो, तो वहाँ पे दिक्कतें आएंगी आपको, है ना। वहाँ पे आपको लगेगा ये तो अब हो जाएगा क्वेश्चन, बट उसमें आप कब दो मिनट दे दोगे, कब तीन मिनट दे दोगे, पता ही नहीं चलेगा। और जहाँ आपने तीन मिनट दे दी उस पर, तो आपका कॉन्फिडेंस नीचे पहुंच जाएगा, है ना, और होच पोच वाली स्थिति ऊपर आ जाएगी और आपके हाथ पैर फूलने लगेंगे। फिर आपके मन में क्या आएगा मैं बताता हूँ स्थिति। स्थिति ये हो जाएगी कि आपको ये लगने लगेगा यार अब तो हो ही गया, छोड़ो अगला ही अटैम्प्ट देंगे, ये वाला तो गया, ऐसे मन में आएगा। तो वो चीज़ें आनी नहीं है। जो भी क्वेश्चन आता है उसको करो, जो नहीं आता उसको छोड़ के आगे बढ़ो, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन देखने हैं आपको, 200 क्वेश्चन तक जाना है सिर्फ 120 मिनट में। तो एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट भी नहीं मिल रही है, सेकंड्स में आपको गेम चलाना पड़ेगा, लगभग 30 सेकंड के आसपास मिलेगी। समझ रहे हो इस बात को? तो आपको स्किप करते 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 आगे बढ़ना है। तो ये न्यू प्रॉब्लम है कि स्किपिंग वाली भी आप डाल सकते हो कि भाई स्किप तो करना ही करना पड़ेगा, ये तो मस्त है। और ये कहाँ से, ये आपस में लिंक्ड है सब के सब, है ना, ये इसी वजह से मैंने पॉइंट बना रखा है, ये लिंक्ड है टेस्ट सीरीज से और रिवीजन जो है इससे लिंक है, क्योंकि टेस्ट सीरीज में तभी आप अच्छा कर पाओगे जब आपके पास रिवीजन होगा। स्किप आप तभी कर पाओगे जब आपने टेस्ट सीरीज दे चुके होंगे, काफ़ी सारे टेस्ट दे चुके होंगे, ठीक है।
आ रही है इतनी बात समझ में? तो ये सब चीज़ें अभी करना स्टार्ट करो अभी, क्योंकि लास्ट मंथ आपका बचा है ऑलमोस्ट, तो बहुत सारे स्टूडेंट चाहेंगे अभी कि सर अगर किसी ने अभी तक नहीं स्टार्ट किया तो अभी वो कर सकता है तैयारी। भाई देखो पॉसिबल तो है, बट थोड़ा थोड़ा पॉसिबल नहीं भी है। मैं फ्रैंकली बताऊं, एक महीने में बिल्कुल स्क्रैच से प्रिपरेशन नहीं हो सकती, ये सही सच बात है। बट जिसने किसी ने पढ़ रखा है बहुत सारा पहले और वो रिपीटर है, है ना, फ्रेशर वाला तो बिल्कुल नहीं कर पाएगा एक महीने में, पॉसिबल ही नहीं है, इतना बड़ा सिलेबस है। टेक भी पढ़ना है, नॉन टेक भी पढ़ना है, नॉन टेक में भी बहुत सारे चैप्टर्स हैं, है ना। तो अभी आपके पास एक ऑप्शन है जो बहुत सारे स्टूडेंट पूछ भी रहे थे, सी टी क्यू वाला, है ना, इसमें क्लासेस चल भी चुकी हैं। तो अगर कोई स्टूडेंट रिपीटर है और वो जल्दी जल्दी कवर करना चाहता है, क्वेश्चंस के थ्रू पूरा का पूरा सिलेबस खत्म करना चाहता है, तो वो सी टी क्यू बैच में आ सकता है और हमारे साथ जुड़ के अपनी तैयारी को और बेहतर करके और ये सिलेबस पूरा खत्म कर सकता है, ठीक है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा अभी आपका टेस्ट सीरीज, जो कि मैं आपको बताना भी चाह रहा हूँ, ठीक है। तो कोई भी स्टूडेंट अगर अभी है और वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं किया है ना, तो भाई टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो, क्योंकि टेस्ट सीरीज ही आपका बेड़ा पार कराएगी अभी, उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं खुलता है। क्योंकि अगर आपने मान लो बहुत सारी तैयारी भी कर ली और आपको लगने लगा कि अब तो पेपर निकल जाएगा, बट ऐसा नहीं है, बिना टेस्ट सीरीज के नहीं निकलेगा, है ना। उसके लिए आपको क्या करना है, Adda twenty four seven dot com पर जाना है, है ना। ऑल कोर्सेज पे क्लिक करके जैसे ही आप JE and AE section वाला सेक्शन चुनते हो अपना, उसमें सिविल इंजीनियरिंग वाले यहाँ जाएंगे, मैकेनिकल वाले यहाँ, इलेक्ट्रिकल वाले यहाँ, ठीक है। मान लो आप सिविल के हो, SSC JE दिखाई दे रहा है, है ना। नीचे जैसे जाओगे आप, ये दिखाई दे रहा है टेस्ट मेट, इसी की मैं बात कर रहा था आपको। अगर SSC JE की कर रहे हो तो 150 टोटल टेस्ट आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, इंग्लिश वाले, पेपर वन एंड पेपर टू वाले ये दिखाई दे रहे हैं। तो फ़ायदा अगर सिर्फ SSC JE को फोकस कर रहे हो तो फिर इन पे जा सकते हो दोनों पे, अगर बट बट बाकी एग्जाम्स भी दे रहे हो तो उसमें और फ़ायदा हो जाएगा। मैं एक बार आपको बता देता हूँ करना क्या है। मान लो पेपर वन पेपर टू आपको दोनों चाहिए, क्योंकि बाद में भी चीज़ें आएंगी, है ना। ढाई सौ प्लस टेस्ट इसमें दिखाई दे रहे हैं, बट फ़ायदा भी ये हो जाएगा भाई, जैसे आप यहाँ पे कूपन कोड यूज़ करोगे वाई पाँच सौ सोलह एस, जैसे आप ये लगाते हो वाई पाँच सौ सोलह एस, अप्लाई करते हैं, थोड़ा सा सस्ता और करा देता हूँ आपके लिए, तीन सौ रुपये में आपको ये पड़ जाएगा, है ना। बाईस परसेंट ऑफ अभी आज चल रहा है, तो आपका फ़ायदा हो जाएगा। देखो तीन सौ रुपये की बहुत बड़ी बात नहीं है, बट सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर किसी ने सिलेबस कंप्लीट कर लिया है और नहीं भी किया है, बट आपको लग रहा है कि हाँ भाई नंबर मेरे को बढ़ाने हैं लास्ट टाइम में, तो वो एक ही तरीका है, सिर्फ टेस्ट सीरीज और कुछ भी नहीं है, है ना। मैं साफ बता रहा हूँ, ऐसा अगर मैं फ्रैंकली बताऊँ तो अभी अगर आप आ, सोच रहे हो कि अभी से पढ़ने पढ़ना स्टार्ट करूंगा और एक महीने में कवर कर लूंगा फ्रेशर के लिए, तो पॉसिबल नहीं है, है ना, आउट हो जाओगे बिल्कुल। तो अभी वही लोग सक्सेसफुल हो सकते हैं या तो जिन्होंने ऑलरेडी सिलेबस ऑलमोस्ट खत्म कर लिया है और वो टेस्ट सीरीज के पास आ चुके हैं। अगर अभी टेस्ट सीरीज नहीं दोगे तो फेल हो जाओगे डेफिनेटली। देखो साफ साफ सी बात बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट पिछली बार ऐसा ही हुआ है, है ना। तो मैं चाहता हूँ कि आप फेल ना हो और इस बार बढ़िया बेहतरीन तरीके से आप पेपर वन में उतरो, टीयर वन में उतरो और बेहतरीन नंबर खींचो, क्योंकि ये नंबर जुड़ेंगे आपको पता है। तो मैं चाहता हूँ डेढ़ सौ पार जाओ आप इसमें फर्स्ट ईयर में, जिससे कि आप लीड पे पहुंच जाओगे। और specially non tech game role play करेगा यहाँ पे, गेम चेंजर बनेगा पिछली बार की तरह, है ना। सौ नंबर बहुत डिसाइडिंग फैक्टर होंगे, तो उसके लिए तीन सौ रुपये कोई बड़ी बात नहीं है। जाओ इसको ज्वाइन कर लो और टेस्ट देना स्टार्ट करो। कोई भी दिक्कत आती है मेरे को आप मैसेज कर देना, ठीक है, टेलीग्राम पे, जिससे कि मैं आपका डाउट सोल्व जो है ना, वो डाउट क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, वो क्वेरी आपको सोल्व कर दूँ। और ऑल द बेस्ट सभी को, और मेरे को यकीन है कि आप फोड़ोगे एग्जाम को, ठीक है। Bye bye, take care and thank you so much.